नमस्कार। आज मेंस के लिए जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं उसमें एक करंट इशू है। इस ये करंट इशू वैसे तो अभी एक जो है वो तकरीबन एक इवेंट हुआ है, एक नवंबर को हरियाणा डे जो है वो सेलिब्रेट किया गया। हरियाणा को एक नवंबर 1966 को एक पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था, ठीक है। लेकिन इस इवेंट के जरिए हम भारत के इतिहास में झांकेंगे, खास तौर पे पोस्ट इंडिपेंडेंस एरा के, उसमें किन स्टेट्स को किस क्रम में जो है वो राज्य का दर्जा दिया गया, एक बार हम वो जान लेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट स्टेट्स के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। चलिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन सही समय पर मिलती रहे। और जो है आज हम डिस्कस करेंगे जो है हरियाणा के State Hood से संबंधित एक सवाल। हरियाणा राज्य जिसका गठन एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को किया गया था पंजाब राज्य से अलग करके। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ हरियाणा बना भारत का सतवां राज्य, इंडिया, इंडिया का सत्रहवां राज्य बना हरियाणा, ठीक है। तो इसके साथ ही it was the date when Haryana got statehood and also Chandigarh became a UT under Union of India, ठीक है। तो यूनियन ऑफ इंडिया में चंडीगढ़ को एक यूटी का दर्जा दिया गया। उसके पीछे का एक रीजन है, सिंपल रीजन मैं आपको बता देता हूं। हरियाणा जो बनाया गया था उसके पीछे दस साल लंबी एक डिमांड थी। डिमांड किसकी? कि पंजाब में ऐसे लोग जो हिंदी भाषा बोला करते थे, ऐसे हिंदी भाषा बोलने वाले लोगों ने एक आंदोलन किया नाइनटीन फिफ्टी सिक्स से नाइनटीन सिक्सटी सिक्स के बीच। ये दस साल लंबा चला जो आंदोलन था, इसकी वजह से, इसकी वजह से सरकार को एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को फाइनली हरियाणा को एक सेपरेट स्टेट का दर्जा देना पड़ा। इसके लिए एक्ट पास कर दी गई थी उन्नीस अक्टूबर उन्नीस सौ छियासठ को, और एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा, हरियाणा जो है भारत का सत्रहवां राज्य बना। पंजाब को बहुत नुकसान हुआ। पंजाब में काफी सारे बदलाव हुए। जैसे पंजाब के जितने भी हिली रीजन्स थे उन्हें हिमाचल की यूटी को ट्रांसफर कर दिया। ऊपर से पंजाब के सारे हिंदी भाषी क्षेत्र तो हरियाणा का स्वरूप ले ही चुके थे, हरियाणा स्टेट बन गया था। उसके अलावा जो पंजाब की कैपिटल थी चंडीगढ़, इस कैपिटल को भी अब हरियाणा के साथ पंजाब को शेयर करना था। मतलब दोनों ही राज्यों के सरकारी आवास, ऑफिसेज सब जो हैं वो चंडीगढ़ में होने थे। लेकिन समस्या दोनों राज्यों के बीच में कई मुद्दों पर डिस्प्यूट्स थे। राज्य के लोग एक दूसरे के साथ कई मामलों में जो है वो डिस्प्यूट्स रखते थे। Cultural differences, language differences and many other differences also. That's why Central government decided to put its own administration over Chandigarh to control any sort of dispute between these two states. तो इसी वजह से हुआ क्या कि कोई भी कोई ऐसी स्थिति ना उत्पन्न हो जाए जिससे पंजाब और हरियाणा आपस में लड़ना शुरू कर दें। दैट्स वाई चंडीगढ़ पर केंद्र ने खुद अपना शासन रखा, इसीलिए तो चंडीगढ़ को कहते हैं केंद्र शासित प्रदेश। ठीक है, चलिए अब हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जान लेते हैं किस क्रम में भारत में जो है राज्यों का गठन किया गया। एक बार देखिए, आप यहाँ पर नजर डालिए कि भारत में ना जब भारत आजाद हुआ उसके बाद जो है एक लॉजिकल गवर्नमेंटल रिफॉर्म की जरूरत थी, जिसमें किसी एक आइडियोलॉजी को फॉलो करते हुए जो है राज्यों का गठन किया जाए। और तब लेकिन भारत के राज्य जो बाद में बने उसमें कई सारे फैक्टर्स थे, जैसे फाइनेंशियल, इकोनॉमिक, एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजमेंट और रीजनल लैंग्वेजेस। ये सारे कारण जो है आगे अलग-अलग राज्यों के गठन में जो है इनका रोल रहा। 1951 में 27 स्टेट्स बनाए गए और उन्हें चार पार्ट्स में डिवाइड किया गया, part A, part B, part C और पार्ट डी। पार्ट ए में 9 स्टेट्स, पार्ट बी में 9, पार्ट सी में 10 और पार्ट डी में 1 राज्य। इस तरीके से उस समय पर बनाए गए 27 राज्य। लेकिन पहला रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स किया गया जाकर 1956 में एक कमीशन बिठाया गया था, फजल अली कमीशन। उसकी रिकमेंडेशन के बाद राज्यों का पुनर्गठन किया गया, उन्हें दोबारा से रीअरेंज किया गया, रीऑर्गेनाइज किया गया और ये हो पाया पॉसिबल 1956 में जाके। और फिर 27 से घटकर राज्यों की संख्या रह गई 14, ओनली 14 स्टेट्स जो है वो फिर उसके बाद एग्जिस्ट करने लगे। और 1956 में 14 स्टेट्स और नए 6 यूटीज उभर कर आए। अब इसमें उस समय पर जो राज्य थे, आंध्र प्रदेश था, बॉम्बे, केरला, मध्य प्रदेश, मद्रास, मैसूर, पंजाब, राजस्थान, ये नए राज्य थे जो अभी-अभी कुछ समय पहले जिन्होंने स्वरूप लिया था। अब ये जो रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट थी ना, इससे पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पे एक राज्य दिया हुआ है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश तो 1953 में बन गया था। ये पहला राज्य था जिसे भाषा के आधार पर बनाया गया। अब मैं आपको कुछ बता देता हूं कि कितनी बार कोशिशें की गई कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से, संवैधानिक रूप से राज्यों को किस तरीके से वजूद में लाया जाए, उसके लिए कई कोशिशें हुई। जैसे 1948 में एक कमीशन बिठाया गया था, एस के धार कमीशन। एस के धार साहब के अंडर एक कमेटी बिठाई गई जिसको एक काम दिया गया। उनसे पूछा गया क्या राज्यों का गठन भाषा के आधार पर किया जाना चाहिए, क्या लिंग्विस्टिक बेसिस जो है के ऊपर स्टेट्स को बनाया जाना चाहिए? ये सवाल था कि either the state should be formed on the basis of linguistic reasons नहीं। अब लेकिन एस के धार कमेटी ने उसे रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने बोला no there is no need to form states on the basis of linguistic linguistic reasons ठीक है? तो लिंग्विस्टिक रीजंस नहीं होने चाहिए। भाषा के आधार पर राज्यों को बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। The reason should be administrative convenience administrative convenience होगी तो उसके आधार पर बनाया जाना चाहिए। इसके बाद कुछ महीने ही बीते थे। देन फिर एक और कमीशन बिठाया गया, एक कमेटी बिठाई गई JVP committee. JVP stands for Jawaharlal Nehru Vallabh Bhai Patel and Pattabhi Sitaramayya. इन तीनों को भी यही काम दिया गया कि tell us whether the state should be formed on linguistic basis or not. This committee also rejected the idea and it also recommended the state should be formed on the basis of administrative convenience, not on linguistic basis. अब भारत के लिए उस समय के लिए रास्ता साफ़ था कि एडमिनिस्ट्रेटिव बेसिस पर बनाएँगे राज्य, भाषा के आधार पर नहीं बनाएँगे। लेकिन इसके तकरीबन अब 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 नियति को कुछ और मंजूर था। अभी तक भारत एक एक्सपेरिमेंटल स्टेज में था, हुक्मरान ये समझ नहीं पा रहे थे कि क्या करना है। 1953 आया 1952 एक्चुअली आंध्र प्रदेश जो है, जो 1953 में स्टेट बना, इसके पीछे हुआ क्या था कि मद्रास राज्य जो था, मद्रास राज्य जहाँ पे तमिल भाषी जो है वो बहुत ज़्यादा उनका प्रभाव हुआ करता था, उसमें एक रीजन जहाँ पे तेलुगु बोली जाती थी, वो लोग आंदोलन करना शुरू हो गए, वो खड़े हो गए अपने हकों के लिए कि राज्य में हमारे साथ भेदभाव होता है। हमें किसी भी तरीके के अधिकार नहीं है, तमिल भाषियों को तरजीह दी जाती है नौकरियों में, तमिल भाषियों को जो है वो सरकारी अफसरों में सुविधाएँ ज़्यादा मिलती है, उनकी बात ज़्यादा सुनी जाती है। भाषा के आधार पर डिस्प्यूट शुरू। पोट्टी श्री रामुल्लू ने उन्नीस सौ बावन में आत्मदाह कर लिया, सुसाइड कर लिया। इसके बाद गवर्नमेंट ऑफ़ इंडिया प्रेशर में आई and then first linguistic state appeared. उसके बाद पहला राज्य बनाया गया भाषा के आधार पे, जिसका नाम रखा गया आंध्र प्रदेश। तेलुगु भाषाओं, भाषियों के लिए बनाया गया था आंध्र प्रदेश 1953 में बनने वाला पहला राज्य। इसके बाद, इसके कुछ महीने के बाद एक कमीशन बिठाया गया, लेकिन अब ये जो कमीशन बिठाया गया इसके बाद वो सिर्फ़ खाना पूर्ति थी। अब वो काम हो चुका था। अगर एक राज्य को भाषा के आधार पे बनाया गया तो बाकी जो अलग-अलग भाषाओं के बेसिस पे जिन, जो लोग जो अपनी डिमांड कर रहे हैं, अब उसको भी अमली जामा पहनाया नहीं था। तो इस वजह से कमीशन बिठाया गया। कमीशन एक साल से कुछ ज्यादा का समय लेता है, खाना पूर्ति करता है, अपना सरकारी पैसे को बर्बाद करता है, और फाइनली जैसा उम्मीद की जा रही थी उसने कहा हाँ राज्य को बनाया जा सकता है भाषा के आधार पे, the states can be formed on the basis of language.
तब जाकर जो है पहला reorganisation, first states reorganisation act जो है पास की गई 1956 में। उसके तहत 1 नवंबर 1956 को जो है 14 राज्य बनाए गए, 27 से घटाकर 14 की गई संख्या और 6 नए यूटीज बनाए गए। इसके बाद इसके बाद और कई घटनाएँ घटी। बॉम्बे रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत, बॉम्बे रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत 1960 में बॉम्बे को बाइफरकेट करके दो राज्य बनाए गए, एक महाराष्ट्र और एक नया नवेला पंद्रहवां राज्य बनाया गया गुजरात। ऐसे ही पंजाब रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट मैंने आपको बताया ही था कि हरियाणा का जन्म हुआ 1966 में। हरियाणा बनते ही एक और चीज हुई कि जितने भी पंजाब के हिली रीजन थे वो दे दिए गए किसको? हिमाचल की यूटी को। पंजाब को बहुत नुकसान हुआ था इसमें। पंजाब के हिली रीजन्स हिमाचल को गए, हिंदी भाषी इलाके हरियाणा बन गए और जो जो कैपिटल थी then it was shared between Haryana and Punjab और ऊपर से कैपिटल जो उसकी है उसके ऊपर केंद्र का शासन होगा और वो कहलाएगा केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़। इसके बाद हिमाचल जिसका ड्यू था, हिमाचल 1948 में तो एक राज्य की का दर्जा रखता था जब बनाया गया था उसे असल में। उसके बाद 1956 में उसे यूटी बना दिया। फर्स्ट स्टेट्स रीऑर्गेनाइजेशन में उसे यूटी बनाया गया और उसके बाद 1966 में कुछ पंजाब के पर्वतीय क्षेत्र वो हिमाचल की यूटी को दे दिए गए। अब उसका एरिया तो बढ़ा, लेकिन उसे स्टेटहुड मिला 1970 में जब ये हिमाचल स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट लाई गई 1970 की। इसके जरिए 1971 में जाके हिमाचल को स्टेटहुड मिला। 1971 में हिमाचल को स्टेटहुड मिला। इसके बाद North Eastern States Reorganisation Act, जिसके जरिए ये ये 1971 में आई, जिसके जरिए 1972 में नॉर्थ ईस्ट के मैप में एक बड़ा बदलाव आया। Map of North East went a big change, went through a big change. इसके बाद तीन बड़े राज्य उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और बिहार, इनके लिए पार्लियामेंट ने, ठीक है, सेंट्रल लेजिस्लेचर की तरफ से नवंबर 2000 में तीन नए राज्यों का गठन किया गया। उत्तर प्रदेश से तोड़कर अलग किया गया पर्वतीय क्षेत्र उत्तरांचल, मध्य प्रदेश से जो ट्राइबल रीजन छत्तीसगढ़ को अलग किया गया और ऐसे बिहार से भी एक ट्राइबल रीजन झारखंड को अलग किया गया। रीजन था कि अब यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस एक बहुत बड़ा रीजन था। कुछ जो फाइनेंशियल डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा था इलाकों को वो सही तरीके से नहीं हो रहा था। ये सब कारण थे जिसकी वजह से सरकार को मजबूर होकर तीन नए राज्यों का गठन करना पड़ा नवंबर 2000 के अंदर। अब इस घटना को 22 साल हो गए, इस साल नवंबर का ही महीना चल रहा है और इस अब से 22 साल पहले ये तीन नए राज्य बनाए गए थे। इसके अलावा 2014 में तेलंगाना राज्य बनाया गया आंध्र प्रदेश से अलग करके। उसमें भी रीजन कुछ वैसा ही था कि फाइनेंशियल दिक्कतें जो जो कुछ इलाके जिनके साथ जो है अनदेखी की जा रही थी। That's why the parliament was forced to create yet another state called Telangana out of Andhra Pradesh. उसके बाद फिर 2019 में मोदी गवर्नमेंट का एक बहुत ही बड़ा डिसीजन, जब उन्होंने जे एंड के, जे एंड के का जो स्पेशल स्टेटस था under article 370 it was revoked, और उसके जरिए जे एंड के का राज्य का दर्जा भी छीन लिया गया और उसको दो अलग-अलग यूटीज में परिवर्तित कर दिया गया, एक जे एंड के और जो दूसरा था वो लद्दाख। ठीक है, अब कुछ स्टेट्स के बारे में जान लेते हैं कि how these states were created. Andhra Pradesh, जैसा मैंने आपको बताया, 1952 में पोट्टी श्रीरामुलु नाम के एक व्यक्ति ने आंदोलन किया 1952 में, उन्होंने आत्मदाह किया और तेलुगु भाषियों का जब बहुत ही ज्यादा बड़ा आंदोलन हुआ उसके बाद वजूद में आया आंध्र प्रदेश। मद्रास से अलग करके आंध्र प्रदेश का गठन किया गया था, ठीक है, 1953 में। गुजरात महाराष्ट्र, जैसा मैंने आपको बताया, बॉम्बे स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत गुजरात 15वां राज्य बना, बॉम्बे को डिवाइड करके एक पुराना वाला महाराष्ट्र एंड नया वाला जो बनाया गया दूसरा वो बना गुजरात। केरल की बात करें तो केरल नाम का कोई राज्य 1950 संविधान के लागू होने से पहले नहीं था। केरल राज्य कैसे बनता है? रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स 1956 में कोचीन राज्य और त्रावणकोर राज्य दोनों को इकट्ठा करके एक नया राज्य बना दिया गया जिसको नाम दिया गया केरला। ऐसे ही मैसूर एक रियासत हुआ करती थी प्री इंडिपेंडेंस दौर में, और मैसूर रियासत जो कभी टीपू सुल्तान हैदर अली द्वारा रूल की गई थी, उसको फाइनली उसको 1956 में एक अलग स्टेट का दर्जा दिया गया था। 1973 में उसका नाम बदल दिया गया और उसका नाम रख दिया गया कर्नाटका।
दादर एंड नगर हवेली की बात करें हम तो 1954 में तक 1954 तक ये पुर्तगालियों के कंट्रोल में था। 1954 में पुर्तगालियों से उसे आजाद कराया गया और उसके लोगों द्वारा ही एडमिनिस्ट्रेटर चुना जाने लगा। 1961 तक ये सिस्टम लागू रहा। 1961 में क्या हुआ? 1961 में इसको दसवां संशोधन, टेंथ अमेंडमेंट किया गया संविधान में और उसके तहत इसको एक यूटी बनाया गया। इसके बाद पुदुचेरी, पुदुचेरी जैसा हम जानते हैं वो फ्रेंच के अधीन था, फ्रेंच का उस पर राज था 1961 तक, सॉरी 1954 तक। और ये भी सेम सेम कुछ अगर हम कहें पुदुचेरी और दादर नगर हवेली की सिचुएशन, लेकिन पुदुचेरी जो है इस पे खुद से फ्रेंच ने कंट्रोल जो है वो भारतीय सरकार को सौंपा था, अनलाइक दादर नगर हवेली एंड गोवा जिसमें जो है फोर्सफुली जो है भारत सरकार को फोर्स यूज करके पुर्तगाल से उसे लिबरेट कराना पड़ा था। ठीक है, तो पुदुचेरी जो है ये 1954 में इसको फ्रेंच ने भारत को हैंडओवर किया और फाइनली 1962 में जाके जो है फोर्टीन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के जरिए जो है वो इसको एक यूटी की शेप दी गई। ठीक है, जिसपे केंद्र का डायरेक्ट जो है वो शासन होगा। नागालैंड उन्नीस सौ बासठ में इसको आसाम से अलग करके एक सेपरेट स्टेट बनाया गया। उन्नीस सौ बासठ में एक्ट आई थी, स्टेट ऑफ नागालैंड एक्ट 1962, और फाइनली 1963 में ये उसको दर्जा हासिल हुआ। हरियाणा 1966 ये हम डिस्कस कर चुके हैं, हिमाचल 1971 ये हम डिस्कस कर चुके हैं, 1966 एंड फाइनली हिमाचल इन 1971। मेघालय की बात करें, मेघालय 1969 में आसाम के अंडर एक सब स्टेट बनाया गया मेघालय। 1971 में जो एक एक्ट आती है नॉर्थ ईस्ट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट, तेईसवा, उसके बाद क्या किया गया कि मेघालय को फुल फ्लेज स्टेट का दर्जा दिया गया 1972 में जाकर। तो एक बात ध्यान रखना, 1969 में तेईसवां अमेंडमेंट किया गया था, twenty third amendment of constitution 1969, उसके तहत मेघालय को एक सब स्टेट विद इन आसाम बनाया गया। And after that in 1971 North East Reorganisation Act it become a full fledged state और फाइनली उसे लागू किया गया 1972 में। तो मेघालय बिकम अ स्टेट इन 1972। और इसके साथ ही दो और रीजन्स, मणिपुर और त्रिपुरा, ये दोनों भी नॉर्थ ईस्ट में थे। 1956 की पहली रीऑर्गेनाइजेशन जो हुई थी उस समय पे ये दोनों छह यूटीज में से थे, छह यूटीज जो उस समय बनाई गई थी। लेकिन उसके बाद 1972 में फाइनली जब मेघालय को फुल फ्लेज State Hood दिया गया तो मणिपुर और त्रिपुरा भी उसी समय पे इनको भी State Hood दिया गया। तो देन ये तीनों भी 1972 में इनको स्टेट का दर्जा हासिल हुआ।
अब इसके साथ सिक्किम की बात करें, सिक्किम जो है, सिक्किम के साथ एक बड़ा ही एक इंटरेस्टिंग सीन था। सिक्किम के चोग्याल वंश जो है उसको भारत, जब भारत आजाद हुआ था 1947 से 1974 तक भारत उसको सुरक्षा देता था। Sikkim was a protectorate of India और उसके was in under the protectorate of India. और सिक्किम की बात करें हम, सिक्किम के लिए ना, जब सिक्किम ने इच्छा जाहिर की कि वो भारत के साथ जुड़ना चाहता है, तो उस समय पर सिक्किम के लिए एक स्पेशल प्रोविजन बनाया गया और एक आर्टिकल ऐड किया गया स्पेशली कॉन्स्टिट्यूशन में, जिसका नाम रखा गया आर्टिकल 2A। अब इंटरेस्टिंग चीज पता है क्या है कि अगर किसी बाहर से किसी टेरिटरी को भारत की टेरिटरी में शामिल करना था तो उसके लिए सिर्फ आर्टिकल था आर्टिकल 2, उसके अंडर सीधा शामिल किया जा सकता था और वो कोई संवैधानिक बदलाव भी नहीं माना जाता, कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करने की जरूरत नहीं थी। लेकिन एक स्पेशल स्टेट का दर्जा देना था सिक्किम को, तो स्पेशल स्टेट के लिए एक स्पेशल आर्टिकल इंसर्ट करना पड़ा, एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करना पड़ा। उसके साथ ही जो है थर्टी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1974 के साथ आर्टिकल 2A इंसर्ट किया गया कॉन्स्टिट्यूशन में, और जितनी भी स्पेशल चीजें हैं ना उन्हें एक पर्टिकुलर शेड्यूल में रखा जाता है। तो इसके लिए एक स्पेशल शेड्यूल भी बनाया गया, शेड्यूल 10। अब आप में से कई बुद्धिजीवी खड़े हो जाएंगे इस पर, वो कहेंगे कि जी वो तो एंटी डिफेक्शन लॉ है, एंटी डिफेक्शन लॉ शेड्यूल 10 के अंदर आता है और इट वाज पास्ड इन 1985। लेकिन ये आपको जान के हैरानी होगी कि शेड्यूल 10 पहले भी जो है वो भारतीय संविधान में जोड़ा गया था, पैंतीसवें संशोधन थर्टी फिफ्थ अमेंडमेंट 1974 के साथ, और उसके साथ ही ये दो, एक आर्टिकल 2A जोड़ा गया और शेड्यूल 10। लेकिन इसके एक साल बाद सिक्किम ने इच्छा जताई कि वो भारत के साथ पूरे तरीके से जुड़ना चाहता है, और फिर एक और संशोधन किया गया संविधान में। अब की बार ये जो पिछली गलती की थी उसे सुधारने के लिए थर्टी सिक्स अमेंडमेंट 1975 और उसके बाद आर्टिकल 2A को अबॉलिश किया गया, शेड्यूल 10 को अबॉलिश किया गया विद थर्टी सिक्स अमेंडमेंट ऑफ 1975। और इससे सिक्किम बना फुल फ्लेज स्टेट, जो पहले एसोसिएट स्टेट बना था या स्पेशल स्टेट का उसे दर्जा दिया गया था, अब उसे फुल फ्लेज स्टेट बनाया गया। ठीक है, तो एसोसिएट स्टेट के लिए यह प्रोविजन रखा गया था एक साल के लिए, फिर आर्टिकल 2A भी हटा दिया, शेड्यूल 10 भी हटा दिया। ठीक है जी, इसके बाद मिजोरम, मिजो नेशनल फ्रंट एक दल जो मिजोरम में एक्टिव था, नॉर्थ ईस्ट में, इसके साथ सरकार ने 1986 में एक समझौता किया और उस समझौते के तहत मिजोरम को State Hood देने का फैसला लिया गया और मिजोरम एक्ट ऑफ 1986 के तहत 1987 में जाके Mizoram become a full fledged state of India. उसके साथ अब अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश 1972 में इसको आ, आ, एक यूटी का स्टेटस मिला था। इकलौता रीजन था वहां जिस जो जिसके पास कोई ये यूटी का दर्जा नहीं था, तो इसको भी जो है यूटी बनाया गया 1972 में, ठीक है। और उसके बाद फाइनली 1987 में जाकर इसे State Hood दिया गया। और इनके साथ एक स्टेट और है जो गोवा, जो 1961 में भारत ने इसको हासिल किया था गोवा को, 62 में उसे यूटी में परिवर्तित किया गया, 87 में मिजोरम, अरुणाचल एंड गोवा, ये तीनों ये तीनों जो है इन्हें जो है वो 1987 में State Hood दिया गया, ठीक है। अब मैं आपको कुछ चीजें बता देता हूं। कंक्लूजन क्या है कि इंडिया ना, इंडिया का फेडरल स्ट्रक्चर अपने आप में एक एग्जाम्पल है कि कैसे एक स्टेट जो है ना वो अपनी इनर बाउंड्रीज को बदलता है और उसमें उसके उसके पीछे कई कारण हो सकते हैं। उसके पीछे कई बार एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस एक कारण होता है, कई बार फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स होती हैं जो किसी एक पर्टिकुलर रीजन को जब इग्नोर किया जाता है तो उसके लिए एक स्पेशल स्टेट बनाने का विचार किया जाता है। कई बार लैंग्वेज बेसिस, लिंग्विस्टिक बेसिस होते हैं। तो ये सभी जो है ये ये अलग-अलग कारणों से भारत में अलग-अलग राज्यों का गठन किया गया और ये इस देश की ब्यूटी है, ये यूनिटी इन डाइवर्सिटी को दर्शाता है। इस क्रम में हमारे यहाँ पर इतने सारे राज्यों का गठन किया गया। आज का जो स्ट्रक्चर है उसमें आपको कई सारी चीजें देखने को मिलती हैं। अगर हम यहाँ पे ओवरऑल बात करें, जब हम गुजरात की बात करते हैं, हरियाणा की बात करते हैं, तो ये वो राज्य हैं जिन्हें भाषा के आधार पर बनाया गया। अगर हम तेलंगाना की बात करते हैं और उसके अलावा उत्तरांचल की बात करते हैं या फिर हम झारखंड की बात करते हैं, तो इनको एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के तौर पे बनाया के की वजह से बनाया गया। तो ये सारे अलग-अलग रीजंस हैं अलग-अलग राज्यों के गठन में। हर राज्य की अपनी अलग स्टोरी, अपनी अलग एथनिसिटी, अपने अलग कल्चर्स, अपने ट्रेडिशंस हैं, जिसकी वजह से इतने सारे राज्यों को जोड़कर इस देश का हिस्सा बनाया।
तो ये चीज़ें आपको समझनी होंगी और अपने आंसर में आपको ये सारी चीज़ें जो है वो मेंशन करनी होंगी। इसीलिए मैंने आपको पीछे की कहानी बता दी ताकि आप अपने आप उस पर अपना विचार जो है वो बुन सकें एक एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पे और एक स्टूडेंट के तौर पर। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। धन्यवाद। और इस इशू को मैंने इसलिए डिस्कस किया क्योंकि ये एक ऐसा इशू है जो गवर्नेंस के लिए जो गवर्नेंस का भी एक इम्पॉर्टेंट मुद्दा है और इतिहास में भी पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया से भी जुड़ा हुआ है। तो ये मुझे लगता था कि काफ़ी लंबे समय से मैंने सोच रखा था, लेकिन इस बार नवंबर मंथ जिसमें बहुत सारे राज्यों का गठन किया गया था, जैसे हमारा हरियाणा एक नवंबर 1966, उसके अलावा उत्तराखंड, झारखंड और आपका छत्तीसगढ़, इनको भी नवंबर महीने में बनाया गया। और जो पहला स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन हुआ था उसको भी नवंबर में ही अंजाम दिया गया था। तो इसीलिए मैंने आज के लिए ये मुद्दा चुना। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे, धन्यवाद।